हेलो नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का ऑल टाइम टॉपर्स पर एक और नए लेटेस्ट वीडियो में साथियों। तो इस वीडियो में जो साथियों बात करने वाले हैं, यहाँ पर बात करने वाले हैं साथियों एसएससी की ओर से एमटीएस के पदों को लेकर एक नया लेटेस्ट notification जारी किया गया है साथियों। और यह जो notification आपका जारी किया गया है साथियों एमटीएस नई भर्ती को लेकर जारी किया गया है। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इसके फॉर्म कब स्टार्ट होंगे, एग्जाम इसका कब होने वाला है, परीक्षा पैटर्न इसका क्या रहेगा, योग्यता इसमें क्या रहने वाली है साथियों। और यहाँ पर सबसे बड़ा एक बदलाव देखने को मिला है साथियों परीक्षा पैटर्न को लेकर। तो इन सभी बातों के बारे में साथियों हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो सभी साथी वीडियो को अंत तक जरूर देखें और जो भी साथी चैनल पर पहली बार आया है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें साथियों, जिससे आपको आने वाले हर लेटेस्ट वीडियो का notification आपको मिलता रहे। तो आइए साथियों करते हैं अपनी चर्चा शुरू। तो सबसे पहले तो बात करते हैं इसके यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म को लेकर। तो साथियों जो इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आपके स्टार्ट होने वाले हैं वो 18 जनवरी यानी कि आप आपके स्टार्ट हो गए हैं, जो 17 फरवरी तक आपके चलने वाले हैं। इसके अलावा साथियों ऑनलाइन एप्लीकेशन की जो लास्ट डेट आपकी है वो होने वाली है 17 फरवरी रात्रि 11 बजे। इसके बाद यहाँ पर साथियों पेमेंट के लिए जो आपकी लास्ट डेट रहने वाली है वो रहने वाली है 19 फरवरी। इसी प्रकार से आगे आपका है last date and time of generation of offline challan. यदि आप ऑफलाइन चालान जमा कराते हैं तो इसके लिए आपकी डेट है 19 फरवरी। इसके बाद साथियों आपका है last date of payment through challan during working hours of bank, यानी कि आप बैंकिंग आवर्स में आपके यहाँ पर साथियों वर्किंग डे में 20 फरवरी तक जमा करा सकते हैं बैंक में। इसके अलावा आगे इसमें जो बताया गया है कि dates of window of application from correction and online payment of correction chargers. अब साथियों यदि आपके फॉर्म में कोई प्रॉब्लम होती है, कोई साथियों यहाँ पर आपके मिस्टेक होती है फॉर्म में, तो उसके लिए करेक्शन आप कर सकते हैं 23 और 24 फरवरी, यानी कि दो दिन आपको करेक्शन के लिए दिए जाएंगे। जबकि इसका जो आपका एग्जाम होने वाला है साथियों वो कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा और ये एग्जाम आपका होने वाला है अप्रैल 2023 में साथियों आपका एग्जाम होने वाला है। अब बात करते हैं साथियों सबसे पहले कि इसका जो syllabus है, syllabus क्या रहने वाला है। syllabus में साथियों अब की बार यहाँ पर बहुत बड़ा बदलाव देखने को मिला है और सबसे बड़ा बदलाव क्या है वो हम बात करने वाले हैं साथियों। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर जो इसका syllabus होने वाला है साथियों वो इस प्रकार से होने वाला है। कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम आपका होगा साथियों। इसमें यहाँ पर यानी कि सेक्शन फर्स्ट और सेक्शन दो में आपका होने वाला है। सेक्शन फर्स्ट में साथियों आपके यहाँ पर होने वाले हैं यहाँ पर 40 परसेंट, ठीक है, यहाँ पर 40 परसेंट यानी कि 20 परसेंट आपके साथियों न्यूमेरिकल एंड मैथमेटिक एबिलिटी के होंगे और इसी प्रकार से reasoning ability and problem solving के साथ यानी कि 40 परसेंट आपके यहाँ पर 120 नंबर के होने वाले हैं ये, ठीक है। और इसमें साथ आपको 45 मिनट, 45 मिनट यानी कि 60 minute for candidate eligible of scribes and para पर पैरा एट, ठीक है। वैसे आपको 45 मिनट मिलेंगे, जबकि वैसे जो अदर कैंडिडेट होते हैं साथियों दृष्टिबाधित होते हैं, इस प्रकार के यहाँ पर उनको 60 मिनट मिलने वाले हैं। यदि मैं बात करता हूँ यहाँ पर सेक्शन दो में, तो सेक्शन दो में जनरल अवेयरनेस के 25 परसेंट होंगे आपके, ये होने वाले हैं पिचहत्तर नंबर के। इसी प्रकार से इंग्लिश लैंग्वेज के साथ आपके यहाँ पर 25 परसेंट यानी कि पिचहत्तर नंबर के, ठीक है। तो एक परसेंट साथियों आपका यहाँ पर तीन नंबर का होने वाला है। तो टोटल प्रश्न आपके जो यहाँ पर होने वाले हैं साथियों, वो होने वाले हैं आपके नब्बे प्रश्न आपके होने वाले हैं, ठीक है साथियों। कितने होने वाले हैं यहाँ पर? नब्बे प्रश्न आपके होने वाले हैं। इस प्रकार से साथियों आपका ये कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होने वाला है। इसके बाद आगे जो इसमें बताया गया साथियों, ये आप syllabus देख सकते हैं कि मैथमेटिक और न्यूमेरिकल में साथियों आपके कौन कौन से यहाँ पर टॉपिक हैं, ये आपके रीजनिंग के टॉपिक हैं, ये जनरल अवेयरनेस के टॉपिक हैं। इस प्रकार से साथियों आपका syllabus होने वाला है। इसके बाद होगा साथियों इसमें आगे फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट, और फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट में साथियों वॉकिंग यानी कि सोलह सौ मीटर पंद्रह मिनट में है, जबकि फीमेल के लिए एक किलोमीटर साथियों बीस मिनट में यहाँ पर वॉकिंग यानी कि आपको साथियों यहाँ पर चलना है, ठीक है। तो इस प्रकार से साथियों आपका ये कंप्लीट पूरा इसमें प्रोसेस होने वाला है। और फिर भी साथियों आपको कोई डाउट्स होता है तो आप कमेंट बॉक्स के माध्यम से कमेंट कर सकते हैं, आपके हर सवाल का जवाब दिया जाएगा। आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, जिससे आपको आने वाले हर लेटेस्ट वीडियो का notification आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं साथियों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।